नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर खोज खबर कार्यक्रम। एक बात बिल्कुल सच है कि मोदी जी हैं तो बहुत कुछ मुमकिन है, या यूँ कहिए कि सब कुछ मुमकिन है, विपक्ष की जरूरत ही नहीं है। हम सब देख रहे हैं कि किस तरह से दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया, उनके पीछे CBI का पड़ना, उनकी गिरफ्तारी होना, और जैसे ही विपक्षी नेताओं ने मिलकर एक पत्र लिखा प्रधानमंत्री जी को, तुरंत चुटकियों बजाते राबड़ी देवी के घर भी पहुँच गई CBI. CBI यानी पूर्णतः विपक्षी नेताओं का ध्यान रखने के लिए समर्पित एक नई एजेंसी के रूप में हमें दिखाई दे रही है और उसकी सत्य निष्ठा पर शायद ही किसी को शक हो। दोस्तों, CBI को पता है कि उसका लक्ष्य क्या है, उसे जो टारगेट दिया गया है उसे अमली जामा कब पहुंचाना है और कब पहुँचना है विपक्ष के दरवाजे। ये हैं राबड़ी देवी। राबड़ी देवी के बारे में हम सब जानते हैं किस तरह से लालू जी को निशाने पे लिया गया। राजद के नेता तेजस्वी लगातार बोलते रहे हैं, बात करते रहे कि CBI कभी भी उन तक पहुँच सकती है, और सीधे-सीधे पहुँची राबड़ी जी के घर, बिहार पहुँची। और मामला था 2004 और 2009 में। कितनी जल्दी उनको याद आ आया 2023 में कि 2004 और 2009 में जो घोटाला हुआ था वह घोटाला क्या था। रेलवे में भर्ती को लेकर जो घोटाला था उसकी जाँच के लिए राबड़ी जी के यहाँ पहुँची CBI. अब इसका क्या कनेक्शन है, किस तरह से इस चीज को हम देख सकते हैं, लोग देख रहे हैं और देखना चाहिए कि जब CBI पहुँची, CBI पहुँची राबड़ी के घर, जो आपको फुटेज में दिखाई दे रहा है, राबड़ी जी लगातार अपने पूरे परिवार के साथ एक ही बात कह रही हैं कि उन्हें निशाने पे लिया गया क्योंकि बिहार की राजनीति में बड़ा दखल मोदी सरकार करना चाहती है। हम सब जानते हैं कि नीतीश और तेजस्वी साथ आए हैं और विपक्ष के नेता के तौर पर तेजस्वी उभर रहे हैं। अब इसका क्या कनेक्शन राष्ट्रीय राजनीति से है वह देखना भी बहुत जरूरी है। अब आप ही सोचिए, क्या ये महज इत्तेफाक हो सकता है कि 9 विपक्षी दलों के नेता प्रधानमंत्री को पत्र लिखते हैं और पत्र बहुत साफ-साफ शब्दों में लिखा है। यह पत्र उन्होंने इस चिंता में लिखा है कि जिस तरह से दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया जी की गिरफ्तारी हुई, CBI का जो विच हंट हुआ, ये सारे शब्द मेरे नहीं हैं, ये सारे शब्द यहाँ लिखे गए हैं। बाकायदा उन्होंने लिखा है कि लंबे विच हंट के बाद दिल्ली के मनीष सिसोदिया जी की जो गिरफ्तारी हुई है वह लोकतंत्र के लिए खतरा है। ये जो नौ लोग एक साथ जुटते हैं, इन पर ध्यान दीजिए, ये कौन-कौन लोग हैं। इसमें आपको जो लोग दिखाई दे रहे हैं वही अभी निशाने पर आते हैं। इसमें तेजस्वी यादव भी हैं। और इसके बाद ठीक अगले दिन CBI 2004 और 2009 के मामले को लेकर राबड़ी देवी के घर पहुंचती है, पूछताछ चलती है। हम सब जानते हैं यह पूछताछ कहां तक जा सकती है। और इसमें ये जो नौ दलों ने लिखा है, उन नेताओं ने लिखा है, बहुत साफ-साफ शब्दों में लिखा है, इसका जिक्र किया है, उल्लेख किया है कि किस तरह से 2014 के बाद से 2023 तक सिर्फ और सिर्फ विपक्षी दलों को निशाने पे लिया गया है। और इस पत्र में इस बात का भी उल्लेख किया गया है कि जो विपक्षी दल के नेता निशाने पे लिए गए, चाहे वो बंगाल के हों, महाराष्ट्र के हों या अन्य इलाके के हों, उन्हें किस तरह से भाजपा ने अपनी वॉशिंग मशीन में डालकर उनके दाग धोकर उन्हें भाजपा में शामिल कर लिया गया। ये सब कुछ वाकई एक ही बात कह रहा है कि मोदी जी हैं तो लोकतंत्र में विपक्ष का यह हाल निश्चित तौर पर मुमकिन है। और इसी क्रम में एक बात जो समझनी बहुत जरूरी है, कम से कम विपक्षी दलों को समझनी जरूरी है, ये हैं दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल। ये तमाम जो विपक्षी दल हैं ये अक्सर सिर्फ तब बोलते हैं जब उन पर हमला होता है, और अरविंद केजरीवाल जी इस बार तब बोले हैं जब राबड़ी देवी पर भी हमला हुआ है, क्योंकि उन्हें पता है कि मनीष सिसोदिया की जब गिरफ्तारी होती है तो देश में नौ विपक्षी दल साथ आते हैं। ये जो विपक्षी एकता को लेकर बातचीत है वह जिस तरह से टूटी फूटी है, शायद यह भी इसलिए संभव है क्योंकि मोदी जी हैं। बात चूंकि भ्रष्टाचार की चल रही है और बात भ्रष्टाचार के बहाने किस तरह से विपक्षी नेताओं को टारगेट किया जा रहा है, किस तरह से गिरफ्तार किया जा रहा है, किस तरह से उनके यहाँ रेड पड़ रही है, इन सब पे बात चल रही है। लेकिन इसमें क्या आपने कभी सुना कर्नाटक का नाम? क्या आपने कभी सुना कि कर्नाटक में जो भारतीय जनता पार्टी की सरकार चल रही है उनके ऊपर कभी CBI जी की मेहरबानी हुई? किसी विधायक के ऊपर CBI जी पहुँची वहाँ पर? शायद नहीं। और देखिए एक बार फिर जो कर्नाटक से खबर आई है, वहाँ के जो बिजनेसमैन, जो व्यापारी अपनी जान को जोखिम में डालते हुए एक स्टिंग ऑपरेशन करते हैं, स्मार्ट वॉच पर रिकॉर्ड करते हैं कि किस तरह से भाजपा का विधायक, उनका बेटा रिश्वत मांग रहा है। बेटे का नाम है मंडल प्रशांत और भाजपा के विधायक का नाम है मंडल विरूपक्षिया। बिजनेसमैन हैं, जो व्यापारी हैं, उनका नाम है श्रेयास कश्यप। और आप देखिए सब कुछ जो ऑन रिकॉर्ड हुआ है, जो स्टिंग ऑपरेशन उन्होंने किया है, उसमें भारतीय जनता पार्टी के ये विधायक, उनके बेटे मांगते हैं एक करोड़ बीस लाख रुपए की रिश्वत। चालीस लाख रुपए का पूरा का पूरा ट्रांजैक्शन है जिसे रिकॉर्ड किया गया है। और ये व्यापारी Karnataka soap and detergents limited के लिए रॉ मटेरियल सप्लाई करना था। कुल ठेका चार करोड़ अस्सी लाख रुपए का। हैरानी की बात नहीं है, क्योंकि यह पहली घटना नहीं है और निश्चित तौर पर आखिरी घटना नहीं है। यहाँ आप पूरा क्रम देखिए, वह बता रहा है कि एक के बाद एक अनगिनत ठेकेदार, व्यापारी, बिजनेसमैन या तो आत्महत्या कर ले रहे हैं या खुलकर पत्र लिख रहे हैं। तमाम अलग-अलग खेमे कर्नाटक के परेशान हैं कि जिस तरह से कर्नाटक में भ्रष्टाचार का बोलबाला है, लेकिन चूँकि वहाँ पर भाजपा है, मोदी जी की भाजपा सरकार है, वहाँ चुनाव होने हैं, लिहाजा ये तमाम भ्रष्टाचार कहीं से मुद्दा नहीं बनते। हम यहाँ बात बहुत बड़े लेवल पर हो रहे भ्रष्टाचार की नहीं कर रहे हैं मोदी जी। हम यहाँ ये बात नहीं कर रहे हैं कि आपके जो प्रिय उद्योगपति हैं उनके ऊपर जो हिडनबर्ग की रिपोर्ट आई है, जिसने बताया है कि कितने बड़े पैमाने पर करोड़ों की हेराफेरी हुई है, वह सब तो छोड़ दीजिए। यहाँ पर कर्नाटक में ऑन रिकॉर्ड अपनी जान को जोखिम में डालकर लगातार जो लोग खबरें दे रहे हैं, वह बता रहा है, वह सवाल उठा रहा है कि आपका जो पूरा एजेंसी का तंत्र है, दरअसल वह विपक्ष दबिश तंत्र बन गया है। अब हम चलते हैं देश के तमिलनाडु की तरफ। तमिलनाडु, बिहार और झारखंड जबरदस्त तनाव के दौर से गुजर रहा है। आपको दिखाई दे रहा है, यह है बिहार, झारखंड और यह है तमिलनाडु। तमिलनाडु में यह है चेन्नई और इस तरफ है कोयम्बटूर, ईरोड का इलाका।
यहाँ पर बिहार और झारखंड से, खास तौर से बिहार से और झारखंड से बड़े पैमाने पर तकरीबन 10 लाख प्रवासी मजदूर पहुँचते हैं। तिरुवेल्लूर हो, चेन्नई हो, चेंगापिट हो, कोयम्बटूर, ईरोड, इन तमाम इलाकों में बड़े पैमाने पर रोजगार की तलाश में आते हैं और ऐसा पहली बार नहीं हुआ है। लेकिन आप देखिए कि इनके बीच जो तनाव फैलाया गया, जो नफरत फैलाई गई, जो बड़े पैमाने पर नफरत फैलाई जा रही है फर्जी फर्जी खबरों के जरिए, और इन खबरों को प्रमोट कौन कर रहा है, आइए देखते हैं। ये जो आपको तस्वीर दिखाई दे रही है, दरअसल ये एक वीडियो का हिस्सा है। इस वीडियो को बुरी तरह से प्रचारित और प्रसारित किया गया नफरत और खौफ फैलाने के लिए। ये एक साधारण सी घटना है जहाँ पर दो मजदूर आपस में लड़ रहे हैं। एक घटना हुई जहाँ पर दो मजदूरों के समूहों में झड़प हुई। हैरानी की बात है, दोनों ही समूह बिहार और झारखंड, यानी दोनों का ताल्लुक यहाँ से है, यहाँ से नहीं है। दोनों मजदूर यहाँ पर आए हुए हैं तमिलनाडु में काम करने के लिए। लेकिन आप देखिए कि इस घटना को किस तरह से दुष्प्रचारित किया गया। ये शख्स जो आपको दिखाई दे रहे हैं, यह भारतीय जनता पार्टी के तमिलनाडु प्रमुख हैं। इन शख्स पर जिस तरह से नफरत फैलाने, फर्जी खबरें फैलाने और दो तीन राज्यों के बीच वैमनस्य फैलाने का आरोप लगा है, वह डराने वाला है। ये शख्स खुलेआम लगातार बोलते रहे, जिसकी बानगी तमाम अखबारों में दिखाई दी। तमाम चैनल लगातार दिन रात फर्जी खबरों के आधार पर नफरत और खौफ परोसते रहे। वे बताते रहे कि किस तरह से जमुई लौटे मजदूरों के परिवार सदमे में तमिलनाडु का पुलिस का झूठ या हमला नहीं, आपसी झगड़ा है। अब आप देखिए कि ये खबर सिर्फ एक अखबार की नहीं, तमाम चैनल सुबह से शाम तक इसी को प्रचारित प्रसारित करते रहे। क्यों? क्योंकि उनका सोर्स यहाँ से आ रहा था। इनके जो ट्वीट हैं, इनकी जो खबरें हैं, उनके बारे में तमिलनाडु पुलिस हो, बिहार पुलिस हो, दोनों राज्यों को हस्तक्षेप करना पड़ा।
कितनी दुखद और कितनी डरावनी बात है कि एक तरफ देश के गृह मंत्री जब कर्नाटक पहुँचते हैं तो कहते हैं, भूलिए नहीं, क्या कहते हैं अमित शाह जी? कहते हैं कि कर्नाटक को केरल से बचाने का काम सिर्फ भारतीय जनता पार्टी कर सकती है। और आप यहाँ देखिए कि तमिलनाडु में जो सरकार चुनी हुई है, डीएमके की सरकार चल रही है, उस पर निशाना साधने के लिए वहाँ पर 10 लाख से अधिक जो प्रवासी मजदूर हैं उन्हें खौफजदा करने के लिए बड़े पैमाने पर पलायन सुनिश्चित करने के लिए जो साजिश रची जाती है वह फर्जी खबरों के आधार पर रची जाती है। वहाँ बताने की कोशिश की जाती है कि तमिलनाडु के लोग बिहार और झारखंड के लोगों पर हमला कर रहे हैं, जबकि सच क्या है यह देखना भी बहुत जरूरी है। आइए देखते हैं कुछ वीडियो, क्योंकि बहुत जरूरी है उन वीडियो को देखना जो सच बयां करते हैं। यह वीडियो तमिलनाडु से आया है। बिहार के जो मजदूर हैं, झारखंड के जो मजदूर हैं, वो कैमरे पर बोल रहे हैं कि इस तरह की नफरत का माहौल तमिलनाडु में नहीं है। आइए सुनते हैं।
मैं धर्मेंद्र दास बिहार के रहने वाला हूँ। तमिलनाडु में तिरुपुर डिस्ट्रिक्ट में अविनाशी एसपी अप्रेल्स में मैं काम करता हूँ। यहाँ पर कोई प्रॉब्लम नहीं है, कंपनी में एकदम सेफ हूँ और पुलिस भी मेरे साथ है, सपोर्ट करता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। जो व्यक्ति जो वीडियो वीडियो आया है व्हाट्सएप पे दो तीन दिन से, वो फेक है, गलत है वो, आप उस आप उस पर विश्वास नहीं कीजिए। और दूसरी बात है कि यहाँ पर हमारा सपोर्ट कर रहा है सब, जो लड़का लोग गया है वो सब होली के लिए गया है, कुछ दिन के बाद फिर वापस चला आएगा।
तमिलनाडु में दो घटनाएँ होती हैं। एक घटना के बारे में तमिलनाडु पुलिस और बिहार से भी जो जाँच टीम गई, बिहार सरकार ने जो भेजी, उसका भी कहना है कि यह दो समूहों में रंजिश का नतीजा थी, दो ग्रुप्स टकराए। और एक दूसरी घटना आत्महत्या की, सुसाइड की घटना है, जो मोनू की घटना जिसके बारे में हमने आपको खबर दिखाई, वहाँ पर भी इसको लेकर जिस तरह की नफरत फैलाई गई उसका पर्दाफाश मोनू के परिजन करते हैं। इस वीडियो में खुलकर बोलते हैं।
हम लोग सर तीन भाई थे। मेरा फर्स्ट जो मतलब बड़ा भैया उसका नाम तुलसी कुमार है सर, दूसरा नंबर में हम सोनू कुमार, और जो मेरा भैया मतलब डेथ जो हो गया, मेरा छोटा भाई था उसका नाम था मोनू कुमार सर। हम लोग तमिलनाडु में पाँच साल से काम कर रहे थे, ऐसा कुछ भी प्रॉब्लम नहीं हुआ सर। उसका क्या मा, मानसिक संतुलन उसका क्या प्रॉब्लम था सर, वो खुद से ऐसा सुसाइड कर लिया सर।
हम लोग ड्यूटी चल गए थे सुबह में ड्यूटी जाने के बाद में आए, बाद में रूम में ऐसा ऐसा करने के बाद रूम जो डोर ओपन नहीं किया सर, बाद में खिड़की से देखने के बाद में तो देखे मतलब सुसाइड क्या हुआ था सर, टॉल में सुसाइड क्या हुआ था। उसके बाद में सर रूम ओनर को मतलब इन्फॉर्म किए, रूम ओनर आए, उसके बाद में पुलिस को इन्फॉर्म करके बाद में बॉडी को पोस्टमार्टम में लेके गए सर। तमिलनाडु में हम लोग का ऐसा तमिल आदमी क्या भी हम लोग को प्रॉब्लम नहीं किया, हम लोग को बाद में हेल्प किया, बाद में हम लोग यहाँ घर आए हैं। यहाँ पे जो है क्रियाक्रम जो भी पूजा है सर वो सभी मतलब सभी अथी करके उसके बाद में मतलब जाएँगे फिर सर तमिलनाडु।
दोस्तों, यहाँ बहुत विस्तार से इस खबर की चर्चा हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि इसने बड़े पैमाने पर बिहार, झारखंड के मजदूरों, वहाँ के श्रमिकों के भीतर खौफ पैदा किया है और यह खौफ तमिलनाडु में भारतीय जनता पार्टी के लिए राजनीतिक आधार का काम करेगा, क्योंकि जिस तरह से तमिलनाडु में बड़े पैमाने पर लगातार नफरत फैलाने का काम भारतीय जनता पार्टी कर रही है, उनके तमाम संगठन कर रहे हैं, यह सब एक क्रोनोलॉजी का हिस्सा है। अब आप देखिए, इससे बड़ी विडंबना क्या होगी कि पुलिस को सामने आकर यह बोलना पड़े कि मैं भी बिहार का रहने वाला हूँ और जो घटना हुई है यह पूरी तरह से फर्जी है, ये जो वीडियोस हैं यह पूरी तरह से फर्जी हैं।
समाचार पत्र, Twitter, सोशल मीडिया और टेलीविजन चैनलों पर एक झूठ और अफवाह प्रसारित किया जा रहा है, जिसमें कि ये कहा जा रहा है कि तमिलनाडु में हिंदी भाषी मजदूरों पर अत्याचार हो रहा है। ये खबर सरासर झूठ और भ्रम फैलाने वाला है।
दोस्तों, एक बात जो बहुत साफ-साफ दिखाई दे रही है कि चाहे मामला CBI रेड, CBI गिरफ्तारी, विपक्षी नेताओं पर हमले का हो या फिर कर्नाटक में सहमति से फल फूल रही भ्रष्टाचार की इंडस्ट्री का हो या फिर दो राज्यों को आपस में लड़ाना, दो भाषाओं को आपस में लड़ाने की साजिश हो, यह सब कुछ किया जा रहा है राजनीतिक मंशा के जरिए। इसे करने वाली सत्ताधारी पार्टी है। इसे कहीं से भी छुपाकर रखने के लिए भी वो तैयार नहीं, कहीं कोई पर्दा नहीं है, कहीं कोई पर्देदारी नहीं है। हमला बहुत साफ है और जिस तरह से तमिलनाडु, बिहार और झारखंड में यह आग फैलाई जा रही है, यह आग अगर सही समय नहीं रुकी तो बहुत भीषण रूप ले सकती है। और मुझे लगता है देश से जो लोग भी प्यार करते हैं वे ये नहीं चाहेंगे कि रोजी रोटी पर इतनी बड़े पैमाने पर हमला हो, कुठाराघात हो क्योंकि हम सब जानते हैं बिहार और झारखंड हो, उड़ीसा हो, उत्तर प्रदेश हो, इन तमाम जगहों से लोग दूसरी जगह नौकरी करने जाते हैं। साउथ से नॉर्थ और नॉर्थ से साउथ की जो आवाजाही है, इस पर अगर नफरत का बोलबाला हो जाएगा तो शायद देश में और भीषण दौर देखना पड़ेगा। मुझे पूरा विश्वास है ऐसा ना आप चाहेंगे और ना हम चाहेंगे। शुक्रिया।